पवित्र शिरिमत भागवत गीता, पवित्र चारों वेद, पवित्र कुरान शरीफ, पवित्र बाईविल, पवित्र गुरुगरंत साहेब, पवित्र कभीर साहेब की वानी में छुपे हुए गूर रहस्य, अर्थात तत्व को जानने के लिए कृपया अवश्य सुनिये जगत गुरु तत्व तर्शी संत रामपाल जी महराज के मंगल प्रवचन दियो नाम बक्षी से कोटी कोटी से जिदा करूं, कोटी कोटी परणा में, चर्ण कमल में राखियों में, बंदी जम गुलं में, कुत्ता तेरे दर्बार का मुतिया मेरा नाम गले प्रेम की जेवडी जांखे चोहां जंग जै इब कैसते गुरू मिल, सब दुखे आखूं रो, चर्णों उपर सीस धरूं, कहूं जो केड़ी हो, कबीर साई मिलेंगे, पूछेंगे कुसलात, आज अम्त की सब कहूं, अपने दिल की बात, गुरू जी तुम ना भूलियों, चाहे लाखे लोग मिल जाएं, हम से तुम को बहुत हैं, तुम से हम को नहीं, तुमरे वी सारे क्या बने, मैं किस की सरण में जाऊं, सीव बिरंच मुनी नारदा, इनके हर्द ना समाऊं, अब गुन किये तु बहुत किये, करत नमनी हारे, बावे बंदा बक्स दियो, बावे गर्दन उतारे, अब गुन मेरे बाप जी, बक्सो ग्रीब न्यवाजे, जो मैं पूत कपूत हूँ, बोड़ पिता कूलाजे, मैं अपरादी जनम का नक्सिक बरेविकारे, तुम दाता दुख बंजना, मेरी करो संबर, कबीर लूट सको तो लूटियो, राम नाम की लूट, पीछे फिर पिछताओगे, प्राण जांगे छूट, उदे अस्त बीच चकर चलें थे ऐसी जन ठकुराई, चुनकरी सिस्वर कलप करी, तब खोजन पायाराई, शर्व सोने की लंका होती रावन सेरन धीरं, एक पलक मैं राज वे राजी वजम की पड़े जंजीरं, मर्द गर्द मैं मिल गए वो रावन सेरन धीर, कंस केशी चानूर से हिरना कुस बलबीर, तेरी क्या बुनियाद है तू जीव जनम धर लेत, ग्रीब दास हरी भजन बिना, तेरा खाली रह जा खेत, परमपता प्रमात्मा कबीर प्रमेशवर जी, काल जाल में फशीवी आत्माओं को, हमारे निज़ घर का ग्यान कराने के लिए वस्वम ही आते हैं, वो प्रमेशवर हमें याद दिलाते हैं, कि तुम यहां के वासी नहीं हो, आपके साथ काल बगवान ने, इस ब्रम ने, जो 21 ब्रमन्ट का स्वामी है, आपके साथ एक छलावा किया है, आपको दोखेम रखा हुआ है, और आपको इतना आरूड कर दिया है इस नकली, इस जूठे लोक में, और यहां के इस बौतिक सुख के अंदर, कि आप इसको वास्तविक सथान और वास्तविक सुख मान चुके हूँ, पुन्यातमाओं हम धान नहीं देते कभी भी, क्योंकि इतना समय हमारे पास काल न छोड़ा नहीं, हमें केवल अपने पेट बरने के दंदे में ही जोड़ रखिया जैसे तेली को लूम जोड़ देता है बैल को, और उसके आँखे बांद देता है, वो सारा दिन घूमता रहता है, उसको यह नहीं मालूं तो कहां से लाथा, कहां से रुका है, केवल उस एक ही सरकल में, वो उस दिन राज चलता रहता है, सारा दिन चलता रहता है, इस परकार काल ने हमारी आँखे बांध रखियें, हमारी जो यथार साँखें हैं, जो ग्यान रूपी अखियां हैं, वो बंद कर रखियें, उनके मुटिया बंद कर रखिया हैं, और हम इसी दंदे में पच मर जाते हैं, बच्चे उत्पन ना हुए तो चंता स्थाती हैं, उत्पन होने के बाद फिर उनके परिवर्ष के अंदर दिन रात एक करना पड़ता है, अपना पेट और प्रिवर्ष पोसन के लिए हम दिन और रात लगे रहते हैं, और एक ऐसा काल धटका देता है कभी, ना बच्चे रहते हैं, ना हम रहते हैं, ना जाने कोई, कहां बच्चे जाते हैं और कहां हम जाते हैं, कहीं फलड आ जाती है, कहीं पर भूकंब आ जाते हैं, अक्षेतर नस्ट हो जाता है। कहीं दूर गटना के अंदर प्रिवार के प्रिवार विनास को प्राप्त हो जाती है। सेश बचे वे नहीं सोचते कि वैसा क्यों हो गया। क्या हमारे साथ ऐसा नहीं होगा। उसका तरीका दूसरा हो सकता है, एक दिन विनास सभी का होगा। तो हमने क्या करना चाहिए? तत्वदर्शि संत के विचारों पर, बहुत ही गहंता से विचार करना चाहिए। तत्व दर्सी संत के अलप्रमेश्वर का आदेसी सुनाता है जो सद्गरंतों के अंदर भी दुमान होता है काल भगवान ने हमारे साथ क्या चलावा किया है कि इसने हमारे तक यथार सग्यान नहीं आने दिया जो हमारे सद्गरंतों में भी दुमान है और जो चारवेद काल भगवान ने बिर्म भगवान ने जो परदान किये बिर्माजी को वो इनकम्पलीट है इनकी साधना से जीव पार नहीं हो सकता है वेद अनुसार साधना से इसमें केवल बिर्म भगवान की साधना है जिसका ओ मंत्र है और पुर्ण प्रमात्मा की भगती के लिए इसने आप्शन छोड़ रखा है कि उस प्रमात्मा की भगती जो पुर्ण वोक्स दायक है जहां जाने के बाद फिर जनमर्टू कभी नहीं होती वहां सदा सुखी रहता है परानी उस बग्ती के लिए उस और उस प्रमात्मा के ग्यान के लिए वेदों में और गीता जी में वेदों और गीता जी का ग्यान दाता दोनों का एक ही है ब्रम इसे काल भी कहते है इसने कहा है कि वो तत्व ग्यान कोई तत्व दरसी संत ही बताएगा उन से सुनो और वो तत्वदर सी संत जब आता है बताता है प्रमात्मा स्वेमी आते हैं कबीर वगवान वपूर्ण ब्रम तो उस समें तक ये अपने अग्यान को अपने नकली रिषियों महरिषियों गुरूं संतों मंडलेशनों के मादम से इतना फैला देता है वो भोली आत्मे फिर उस अग्यान को ग्यान मानकर तत्व ग्यान मानकर आरूड हो चुकी होती है काल वगवान नहीं चाहता कि इस प्राणी को अपने निजगर का ग्यान हो और ये कहीं यहां से निकल ना जावा है इसने हमें बहुत सो नियोजित सड्यंतर रच के यहां पर फंसाया हुआ है उस जालको के उल परमात्मा परमेश्वर ही आकर बताता है वही समझाता है तो उस समय हम उस परमेश्वर की जो परमेश्वर श्विम आता है अपने सत्य लोग से सच्खंड से रित धाम से तो उसको हम एक जन साधान मान लेते हैं क्योंकि उन अग्यानी रिशियों ने और गुरुओं ने जिन्होंने केवल या तो वेदों को पढ़ा ही नहीं और पढ़ा तो केवल इन चार वेदों को जिन्होंने पांचमा वेद नहीं पढ़ा सुक्सम वेद जो प्रमात्मा स्वेम आकर परदान करते हैं उसको नहीं जाना ना समझा ना पढ़ने की चेश्टा की तो उन्होंने क्या किया वेदों को पढ़ा वेदों में लिखा है यदुर वेद द्याय नंबर 40 के सलोक नंबर 15 में ओम कर्तू समर किलवे समर कर्तूम समर ओम नाम का जाप काम करते करते सिमन करो विसे इस कसक के साथ सिमन करो और अपने मुन उस जिवन का मूल करते हो जानकर ओम नाम का जाप करो यदुर विद्ध दैन नमबर चालेश के स्लोक नमबर दस से लेकर तेरा में ये भी वरनन किया है कि दो यथार्स जान है प्रभू के बारे में वो कोई तत्व दर्सी संत ही बताते हैं उन से सुनो तो इसे सिद हो गया कि वेदगार इंकम्पलीट है और इसम वरनत्विधी से हम प्रमात्मा प्राप्ति नहीं कर सकते करेंगी दीता जी देहरनाः के सुलोक Kyoto 17 में कहा कि अर्दून ये मेरा वास्तिक कार्ल रूप है ये ब्रह्म बोल रहा है ने जैन गान दाथा अपने जो कार्ला है वह कह stressed, मुझभ Mr. वास्तिक रूप है ये है काल रूप है जो मैंने तुझे दिखाया विराड रूप इसको तेरे तेरे पहले किसी ने नहीं देखा गिता जी दायर नम्र 11 के शलूख 18 में गया कि अरजुन मेरे इस रूप की प्राप्ती, मेरी प्राप्ती, अर्थात मेरी प्राप्ती यानि काल की प्राप्ती, ब्रहम की प्राप्ती, ने तो वेदों में वरनित यग यानि धार में कनुष्ठानों के आदार से हो सकती है ने किसी जब से न तब से, यानि ओम नाम के जब से भी मेरी प्राप्ती नहीं है अब जिन्होंने वेदों को पढ़ा उन्होंने ओम नाम को परमात्मा प्राप्ती का मंतर जान गया क्योंकि और कोई मंतर इसमें लिखा नहीं है लेकिन उनकी बुदी यहां काम नहीं की कि जब इस वेदों में यह भी तो लिखा है कि पूर्ण कंप्लिट नॉलिज्ज तो को इस तत्वजर्सी संथ बताएगा वो कौन होगा वहां बुदी गई नहीं ओम नाम के जब को पूर्ण परमात्मा का मान कर उसी के आदार से साधना प्रारम करते उन साधनाओं के आदार से उनको परमात्मा नहीं मिला क्योंकि वो लिखा हुआ पहले कि वो नहीं मिल सकता तो उन्होंने क्या थूरी बना जी क्या सिद्धान बना जिया कि परमात्मा निराकार है और ये काल क्या करता है जब ओब नाम के जाब से या मेडिटेशन आद ही ये क्या करते थे और किसी को अपने पूतर तमगुन शिवजी के रूप में दर्सन दे देता है तो सादक ये सोच लेता है कि परमात्मा तो मिला नहीं मेरे कुल इतने जिन होगे साधना और मेडिटेशन करते वे मेरे को बगवान शिव के दर्सन होई यही सरवेश्वर है, यही महिस्वर है तो वो इस तरह इन रजगुन ब्रमाजी, सदगुन विश्णों जी, तमगुन शिवजी की महीमा बनगी और सब रिसीयों ने मेरे रिसीयों पने विचार की सुई इनहीं पर सैट कर ली के ये हैं बगवान, यही परमात्मा है और अपने दौारा अपने नुबहों की पूस्त के गड़दी नेरी नेरी उल्म प्रमात्मा को निराकार लिख दिया तो आज तक भगवान को निराकार है निराकार है के उल परकासी परकास दिखाई देता है ये रटा सभी ने ला रख्या है चाहे वो सत लोग की महिमा गाने वाड़े पंत संत है और चाहे बिर्मा विश्णु महिश की पुजारी है और चाहे वो इसाई दर्म से संबंदीत हैं चाहे वो मुसल्मान दर्म से संबंदीत हैं सभी प्रमात्मा को निराकार मानते हैं जबकि हमारे मूल गरंथ, सभी धर्मों के मूल गरंथ, पवितर बाइबल, पवितर कुरान स्री, पवितर चारों वेद, पवितर गीता जी भगवान को साकार बता रही है, और नराकार बताती है, मनुस जैसा हो, तो ये अग्यान अनभाव, युक्त पुष्टकों ने हमारे अंदर अग्यान ठोक दिया, उसको हटाने के लिए परमात्मा आए थे, अब परमेश्वर आते हैं, जब अपने मूल गुस्थान का अग्यान कराते हैं, तो हम मानते नहीं हैं, हम अडियल सभाव के हो चुके होते हैं, क्योंकि हमने एक से, दो से, बीस से, हजार विक्तियो होते हैं, अब प्रमात्मा कबीर देव जी नहीं हमारे उपर करपाबक्सी है, कि हम सिक्सित हैं, सभी मानो समाद सिक्सित अवरतमान में हैं, और हम अपने सद्गरंथों को स्वम्म देख सकते हैं, ये दास भेज़ दिया प्रमेश्वर ने, आप जी को इन सद्गरंथों के रूबरो उकराने के लिए, और आप आसानी से इनको देख करके अपना कल्यान करवा लोगे, प्रमात्मा को पहचानोगे, और अपना जो पुराना ग्यान है, उसको ट्याग दोगे, परमेश्वर कबीर जी का ग्यान कुछ एक पुन्यात्माओं ने ग्रेन हुआ और प्रमा आदनिये दादू साहिब जी, आदनिये मलुकदास साहिब जी, आदनिये ग्रीबदास साहिब जी, आदनिये नानक साहिब जी, और आदनिये गीसा साहिब जी, आदनिये रिशी रामानंद साहिब जी, इन साथ महापुरसों को परमात्मा का शाक्षात कार रुआ, ये पहले अपने ही आदार से अन्य पूजाएं किया करते थे जो हम और आप किया करते थे उसके उपरान प्रमात्मान इनको अपने निज्ध स्थान रतधाम को दिखाया सत्लोक को दिखाया सत्धाम को दिखा अपनी सक्ती से प्रिशित करवाया उसके बाद इन महापुर्सों ने उस परवेश्वर की महिमा के एफिडेवट लिखे हैं अमरत्माणी में कबीर भगवान की महिमा गाई है इन के इतरित किसी ने परवात्माणी पाया ना देखा उन्हें वेदों और गीता के विर्द ग्यान युक्त अपनी थोरी बना करके सिध्धान बना करके समाज में पैलाया अग्यान फैलाया उस एग्यान से युक्त हम सभी रंगे हुए थे और परमात्मा ने हमें आकर कि siz अग्यान को हटा करके अबज़त तत्व घ्यान हमें दिया परमात्मा कबीर प्रमेश्वर जी सन्त गरीबदास जी को मिले हरियाना प्रांथ जिला जजजर उसमें रोतक जिला अब जजजर और गाउं छुडानी में प्रमात्मा की महिमा से प्रीचित होने के उपरां ताजनी ग्रीबदा साहिब जी ने प्रमेश्वर जी की महिमा कलम तोड जखी ग्रीबदाचिन कहा है अपनी अमरत्वानी में चिनो सत सब्द नबेडा है चिनो सत सब्द यानि वो सार नाम को पहचानो जब तुमारे इस जंजर का नबेडा होगा छुटकारा होगा एठा एठी करते पराइनी या मैं क्या तेरा क्या मेरा है यो सत गुर का खेत मंड़ा है रे ग्यान सब्द समसे रा है तीरत बर्त ग्यास कर भूले यो एक बड़ा बखेडा है चार बेद और पराण अठारा यो एक उजड जेरा है जो मूर्ती ठाक कुर ठैरा है सो तो घड़ी ठठेरा है चार मूर्ती बेकुंठ नहीं रहे वो तो मार अगम उचेरा है बेकुंठ के जीव आमेजाई हर रटके सा फेरा है सोला संग भी हंगम गैली जांसत गुरू का डेरा है कहंदास गरीब सत लोक चलोरे धरियो जान उचेरा है अब क्या बताते हैं कि चिन्नो सत सबद यानि सादसे गीता जे दायर नमबर सत्रा के सलोक नमबर तेईस में कहा कि ओम तत सत इती नर्देसे है ब्रमने तिर्विद समरता है पूर्ण प्रमात्मा ब्रमने माने सती दानद घन ब्रहम अर्थात गीता ग्यान दाताशे कोई अन्य ब्रहम है वो सती दानद घन ब्रहम है पूर्ण प्रमात्मा है उसकी प्राप्ती का केवल ओम तत सत यही एक मंत्र है उसमें ओम मंत्र तो ब्रहम का है जिसको च्छर ब्रम भी बोलते हैं च्छर पुरुस भी कहते हैं और तत जो सब्द है तत नाम जो है सांकेति कह ये अक्सर ब्रम का है अक्सर पुरुस भी बोलते हैं उसको पर ब्रम भी कहते हैं और सत्सबद ये सार नाम है ये पूर्ण पूर्ण पर्मात्मा का मंद्र तो यह वही बात कही है गरियूदात साहब जी ने कि चीन उ सत्सबद नबेड़ा है अब यहां पर जैसे कभीर प्रम्श्वर जी कहते हैं कि सो हम सबद हम जगमे लाये और ये सत सबद ये सार सबद हमने गुप छपाए पुन्यात्माओं ये जो सोहम सबद है इसको आप इसको किसी भी वेद या किसी पुरानों में नहीं पा सकते ये है ये नहीं किसी भी रिसी को इसका ग्यान नहीं था ये तो परमेश्वर ने आकर के अपनी किरपा से एक ये मंतर हमें परदान किया और वो भी कुछ छेक पुन्यात्माओं को दिया अपनी वानी मौस्य लिख दिया तो यहां क्या बताया है कि सत नाम ओ मंतर ब्रम का और ये तत पर ब्रम का जो सांकेतिक है इन दोनों के मेल से एक सत नाम बनता है तो सत नाम तक तो पुन्यात्माओं को बता दिया और आगे उन्होंने कुछ शेक प्राणियों को दिया लेकिन सत सबद यानि सार सबद को छुपा रखा है प्रमात्मा कहते हैं कि सो हम सबद हम जग में लाए सार सबद हमने गुप्त छपाया ये निक बताया किसी को अब बताएंगे पुवित्र कवीर सागर यानि सची दानन्द घन ब्रहम की बाणी में क्या लिखा है कि धरम दास्तो लाख दोहाई ये सत सबद कही बार न जाई सार सबद कहो थे सत सबद कहो सार सबद बाहर जो पढ़ ही बिचली पीडी हम सनी तरही इसी परकार कहा है कि धरम दास्तो लाख दोहाई ये सत ग्यान ये वास्तिवी ग्यान, तत्व ग्यान, सार ग्यान कही बार, मूल ग्यान कही बार ना पढ़ जाई मूल ग्यान बाहर जो पढ़ ही बिचली पीडी हंस नी तरही है और मूल ग्यान को तब तक छुपाई जब तक 12 पंथ ना मिठ जाई इस मूल ग्यान को तब तक छुपा के रखना था जो तत्व ग्याना परकास किया जा रहा है सद्गरंथों में भी दुमान है अभी तक यह उजागर नहीं हो पाया था इसलिए प्रमात्मा का आदिश्टा है कि उसको अभी नहीं बताना है समय आएगा तब हम सब को बताएंगे यहां क्या बताया है कि सची नौ सथ सब्द नबेड़ा है बाई उस केवल इस दो मंतर से भी बात नहीं बनेगी कबिर साब जी कहते हैं सोहम सोहम जप मरे और दिर्था जनम गवाया सार सब्द वस्थ सब्द मुक्ति का दाता वाका भेद नहीं पारा अब यह नकारा भी ने किया है क्योंकि इस मंतर से भी बहुत लाब होता है सत नाम से यह स्वासों के दोरा सिमन करना होता है जिसको हम दूसरा मंतर कहते है पर्थम मंतर आपको दिया जाता है हमारे स्रीर के अंदर बने हुए कमलों को खोलने का स्रीर के अंदर डिड की हड़ी के अंदर ली तरफ हमारे अंदर एक कमल बने हुए आंतडी सी है तो उन कमलों को खोलने का मंतर है खोलने का मीन ये है कि हमारे ओपर जो इन देवताओं का रियन है उस मजदूरी से वो खत्म हो जाएगा वो हमें आगे जाने देंगे जब हम सत लोग जाने की ट्यारी करके चलेंगे और ये दो मंतर का जो जाप है सत नाम वाला जिनको सत नाम प्राप्ट हो चुका उनको अंडर्स्टूड है उनको ग्यान है उसमें एक ओम मंतर है और एक तत्त है जो संकेतिक है जिनको मिल चुका हम को पता है इस ओम नाम का जाप की कमाई हम ब्रहम को देदेंगे काल को जोती नेरजन को और यह फिर हमें आगे जाने देगा नहीं तो यह नहीं जाने देगा क्योकि हम रिनी होगे हैं काल के जाल में फचे हुए हैं असनघ को हमने पाफ करके ढहर लगा रखा है तो जब हम अपने सभी ओवनाम के कमाई और यहां इस सतर तक के जितनी भी ब्रम तक की जतनी साधनाए हैं यग हैं इन सभी का परतीफल हम इसी को दे देंगे तो यह हमारा कम्म है यहां से जाने के लिए छोड़ देगा नहीं ते हम यहीं फसे रहे ओम नाम की और यगों की कमाई हम इसके श्वर्ग महाश्वर्ग में बैठकर बिरम लोक में बैठकर खाते रहें फिर आकर कि तुरह सी लाकी उन्यों में दुख उठाते रहें इसलिए गीता जित दाय निम्र 18 के सलोक निम्र 66 में का है कि यदि तुने में उस परमात्मा की पास जाना है जिसके भी से मठान में गेके 62 में स्लोक में कहा कि अरद्वन तु सरवाबाञव से उस प्रवेश्वर की सरण में जा जिसकी करपाशे ही तु प्रमस्यान के ऱ्र्वेश्वर радसशान को पराफ्त होगा उसके लिए कहा कि तुन नहीं उसकी मैं जाना है तो मेरे सतर की जो कमाई है ओब नाम के जाप और यह गादी जो मेरे लेवल के वो मुझे छोडदे मुझ में ट्याग फिर तू उसकी सिर्ण में जा फिर मैं तुझे अज़े सब एकम सर्णम्रज, सर्वय धर्मान प्रिताजमाम, एकम सर्णम्रज, अब यहां जो गीता के न्वाद करता होने यहां गलतीक रखी है, उन्होंने वर्ज का अर्थ आना लिख दिया है, आउ लिख दिया है, जबकि वर्ज का अर्थ जाना होता है, अब यह गीता का न्वाद कर करने वाले यहां उलजे रहे कि भगवान किसी और किसकी शर्ण में जाने को कह सकता क्योंकि वह को श्रीकरशन्द जी के दोवारा दिया घ्न मानते थे और श्रीकरशन जी को फाइनल गौड मांड मान रही है तो यहीं इस कारण से उन्हों ने इन सद्ध्रणतों के अर्थों का भी अनर्थ कर डाना वर्ज माने आना नहीं होता है उन्हों में वरज का अर्थ आना लिख दिया एक अंग्रेजी का वरण है गो माने जाना होता है और उसका अर्थ कोई कम करता है आना करता है तो अग्यानी है किसी सरक्मस्टांस में उसका अर्थ आना कर रहा है उसको उस संटेंस का ग्यान नहीं जहां ऐसा अर्थ करने जा रहा है इसक मुझ में छोड़ तो एकम सरनम वरज एकम जिसके बराबर दूसरा नहो एक एकम सरनम वरज ऐदमीतिय भगवान वठव और पंद्र में जय के एक से लेकर च्यार में वही विभरनकिया है और पंदर में जये के गीता जी द्यायड में नमर 15 के 16 अर 17 में भी तिन परमात्माओं का जिक्र करते हुए 17 में सलोक में कहा कि वोही परमात्मा पुर्षोतम है उतम पुर्ष तो अन्य है जो उबने दोनों से भिन्ध है सोल में स्लोक में दो दो भगवान कही हैं अक्षर पुरुष शर पुरुष और अक्षर पुरुष शर पुरुष को हो आम उसको सिद्धी देशी बाहसा में शर पुरुष यानि समझाने के लिए ताकि समझ सके शर पुरुष और अक्षर पुरुष और अक्षर पुरुष ब उत्तंपुर्शतवन्य प्रमात्माइटी उदारते हैं यह लोग तर्यम आविश्य विबरती अवैस्वर जो तीननों लोग के प्रविश्य करके सबका धान पोश्न करता हूँ भी नासी वगवान है तो वो जो तीशरे नम्बर का प्रमात्मा है उसका जो मंत्र है उसकी सरनमे जाने को ये काल कह रहा है कि उसकी सरनमे जाने के लिए तु मेरे सतर की सब पूझाए मेरे में छोड़ दे फिर उस एकम सरनम वरज एकम जिसके पर दूसरा कोई नहीं है Only one, alone, उसकी सर्मजा, फिर मैं तुझे एहम तवास सर्वा पापेवा मुक्षमीन मासुच, मैं तुझे फिर सब पापों से मौक्ष कर दूँगा, तुम चिंता ना करें, अब अंदर से तो रो रहा था, तुम उपर से डृत ताम रहा था, इसी भूंडी सकल देखका, उस काल रहा था, क्यों गबराया हुआ है, फिर नुगात, उसका दल डाटने के लिए एकतना उसकी सर्म में जाना है, तो तो दर सी संत ढूखोज ले, और मेरे सतर की सब पूजा, मेरे पास दर दे, मेरे को दे दे, तो हम इस ओम नाम के जाप की कमाई और यग हवा नादी जो है, इनका जो परतिफल है हम इस काल भगवान बर्म को दे देंगे जो 21 बर्मन का स्वामी है, जो बर्माविशनो मेश जी का पिता है, फिर ही हमें छोड़ देगा, फिर हम चलेंगे आगे को पर बर्म यानि अक्सर परुस के लोकों को पार करते हुए, बहुत लंबाक शेतर है, साथ संख बर्माण है उसके, उसके लोक से हमें पार होकर जाना है, तो उसके लोक का किराया देना है, टेक्स देना है, वो दूसर उतत मंत्र हैं, उतत मंत्र का की कमाई हम, पर ब्रम को दे देंगे, और जो सत्थ सब्द है जो सार नाम है इसकी कमाई हमें शतलोक में सथाई सथान देगी जो तत्थ नाम है जो ओम तत्थ सत्थ में जो सेकंड मंत्र है इसकी कमाई हमारे को बहुर गुफा तक ले जावगी कुन सी बहुर गुफा जो साथ संग बर्महंड पार करके और सत लोग में पर्वेश कराती है वहां तक ले जाओगी उसे आगे हमें सत सब्द की कमाई हमारे काम आओगी अपने अत्मों कई भक्त अस्मन दस्मा पड़ जाते हैं कि हम तबूड़े होगे हो सकता सार नाम ना भी मिले तुमारा के होगा हम तो विर्थ होगा जीवन ऐसी कोई बात नहीं है जो कमाई आप कर रहे हो या विर्थ नहीं जाएगी कबीर कमाई या अपनी कदे ना निस्पल जा साथ समुद्राड़े पड़ा है मिला अगा हुआ अब जैसे सत नाम का जाब तुमने जितना भी किया है या आपके साथ रहेगा ये बिलकुल खत्म नहीं होगा और ये आपको पुनर जनम जिवा होगा पुनर जनम तो आपको पर्थम मंतर ही दिला जेगा जो आपको पहला मंतर जिया जाता है साथ मंतरों का साथ नामों का अगर वो भी नाम लेकर भी प्राणी अगर एक दिन भी दो दिन भी अगर एक मंतर का भी जाब करकर फिर भी प्राण छोड़ जाएगा तो भी मनुद्जियों प्राप्स कर जाएगा इतना कीमती मंत्र हैं ये जो यथार्त मंत्र हैं इनमें इतने गुन हैं और सतिनाम की जिनों अच्छी कमाई की हैं सार नाम मिला नहीं से वो स्रीट चाग गए चिंतानी करना कि उनका कि उनको तो तुर्ण्ट मुनस्जीमन वो तो नौ मिन हैं पेट में भी मुश्कल्द डटेंगे माके में और तुर्ण्ट बार आ जाएंगे और आते ही उनको ऐसे स्रीमानों के घरदनम होगा जो अब वरतमान में बग्ती कर रहे हैं और उनके द्वारा कीगे पुन जैसे अब दबाद अब कोई पाठ करा रहा है को वैसे द्वान कर रहे हैं सचन सुनने आ रहे हैं यह पुन बंतर कर रहे हैं जाप यह पुन यह उनके साथ होंगी गठडी और वो पुन्यात्मा उन उनके घरजनम लेंगे उन पुन्यात्माओं के घरजनम लेंगे जो हमारे से से और उन हमारी पुन्यात्माओं के भाग में कोई निकमी संतान हो इसा लड़का हो जवान होंदे को इसा गलती कर दे जीर में पड़ा रहा है रहा हम पीछे पीछे हुआ आगा गए कि या को इसी निकमी बेटी हो गलती कर दे तो उन ऐसे संसकार विक्त जो आपके भाग में जो आपके सत्रु रूप में संतान उत्पन होनी होगी उनको परमात्मा गर्ब मईनष्ट कर देगा और उसके स्थान पर आपको उन पुन्यात्माओं को बहुजेगा, जिनके पुन्नों का ढेर होगा जन्म लेते ही परमागा कि वो प्यारी आत्माओं आपके साथ सत्संग वांएंगी तीन साल का होते हैं, नाम लेंगे और नाम लेंके फिर बग्ति करेंगे तेर उनके साथ वो पुन आगे सागे जब जब जबान होंगे उनके ऐसे काम होंगे कार और कोटिया मन जाएंगी अपने आप उनको नोकरिया और बिजनस उनके त्यार खड़े पाऊंगे आपको वाचन तावी ना रहागी तो उनको ये फिर वो सत नाम पुना मिलेगा और सा पुर्वनाओ इतना विश्वास रखना पड़ेगा आपको कहते हैं एक बार एक साधक साधना कर रहा था पिपल के पेड़ के नीचे और कुछ बहनें और भाई जो है भगत जा रहे थे कह रहे थे एक बहुत पहुंचे वे संत हैं और भूत वहिश्या की बता देते हैं उनके पास जाते हैं सत्संग सुनने के लिए तो साधक ने कहा के बाईयो एक करपा करियो बैन बाईयो मेरी उस महराजदी से मेरे बार हम ये पूछ के आना कि मेरी मुक्ती कितने जनम कितने जनम पाच्छा हो जाएगी कितने जनम लगेंगे मेरी मुक्ती को तो उन्होंने जाकर पताया तो मातमा जी ने कहा कि उस साधक को मौक्स प्राप्ती के लिए इतने जनम लेने पड़ेंगे जितने पिपल का पते जिस वर्क के नीचे हैं इतने जन्म लेने पढ़ेंगे उसको जब उसका मुक्स होगा अब उन बेन और बाईयों ने रस्ता चाग दिया हम वहाँ से जाएंगे उस रस्ते से जहां पर वो सादक साद ना कर रहा है और उसको हम ये बताएंगे कि तो तेरा मुक्स इस पीपल के पत्तों जितने जनम ले लेगा जब होगा कहीं उसका आर्ट अटेक ना हो जा इसलिए वह दूसरा साइड बदल कर दूर सी के एक एकड़ दूरी का जान लगे तो सादक ने आवाज लगाए कि बगत जी ओ यह बेनों सुनियों अरे मेरे मेरी परसन का उतर लाए क्या तो एक वर अजरता हो तो नसोची बई चल अबना सोचा कि जान देगा साथ नाम बेठा है पर उसके दिन नजर नहीं उच्छी को वहाओंगे और बतावेंगे वह चले गए उसके पास उन्होंने कहा कि मातमा जी ने कुछ बताया मेरे सबस्क्राइह में घैद है तो पेहने लगे भाक और बगत मती के मार भागत जी के यह वहाएं अमना दर लागे बताती आ नहों एक हो के लगया तो शचाह पता हो बता दो कि यह पीपल के जितने पत्ते हैं जिसके निचे तु साधना कर रहा है इतने जनम लेने पड़ेंगे फिर तरह मुख्षोगा तो वो तो डांस करन लागया बंगड़ा पाद या खुशी मनाई नाचर कुछ दैनों विला जै हो जै हो वो बली रहतन तरोना चाहिए तब बली जैन तरोना चाहिए था तो वाज खुशी मना रहा है तो वो कहन लेगा पहनो तुम नना बेरा भाईयो अरे इस जनदट का अंट ताव अगा कम से कम इतने पाच्छा जागा अब इसका नो तो हो गया किसका एंड होगा इपते दिन्यों ना बेरा समने इसका एंड भी होग अगर सची लगन से अंतिम स्वास तक के वले की साध नारी इसी परमेश्वर में और इस दास में सरदा रही यदि बाद में तुम कई ऐसे नारी और करमहीन इनसान होते हैं कि गरमत थोड़ा सुक हो जाता है गुरू जी को टाग देते हैं कि बगती यहीं कर लेंगे हम के फ आइसे उमारी प्रतिक्रिया है अgri उससे त्मृफ से विक्सेण है तो मेरे से हो गया वह कि एगर तुमने गुरुट जी से किसी भी पॉइंट से विक्सेण कर लिया किसी पॉइंट से आफ वूसे नराज होकर दूर चले गए तो मेरे से नराज होगे तुम फिर यहाँ आली है तुम याकिकों बाठ देखो, तो ऐसे हमने अपनी सर्था बनानी हैं तिम स्वास ते उस परमात्मा के पानी की, तो क्या होगा कि जैसे हमने परमात्मा पाना है, और परमात्मा समझो जैसे हमने एक हैंड़ पंप लगाना है, हैंड़ पंप, और हैंड पंप काउदिस से क्या लगाने का जल प्राप्त करना है जल समझो गौड है बगवान है और जो हम हैंड पंप लगाने के लिए परती के लिए शुरू करेंगे वो हमारा साधना है स्वांस उस्वांस में जो सतनाम का जाप होता है एक स्वांस अंदर जावाए उस स्वांस जो बार रहा है स्वांस उस्वांस के सिमन समझो बोकी नड़का लाते समय जो प्रयतन होता है बोकी मारा करें नीच जमीन में और उसकी मट्री काट गबार डाल दें फिर मंड जा तो उसको और साथ की साथ एक पाइप लोर करते हैं लोरिंग करते रहते हैं पाइप को नीचे साथ ले जाते हैं तो ये प्रयतन तो संदो सतनाम के मंतर आप बोकी मारन लाग रहे हो सतनाम का अजाब दूसरे मंतर का है और ये बोकी आपने लगाते रहना है जब तक जल प्राप्त ना हो ले जल के आखरी जल में इस पाइप क आखरी छोर ना पहुँच जा इमान लीजिए हैंड पंप लगाना प्राहरम कर दिया और चल रहे हो चल रहे हो मालिक पूछता है के वाई हैंड पंप लाने वाले हो कि मैं बड़ी बात लागी बात लवा है तो मिश्टरी कहता के नहीं अभी ठीक ठीकाना नहीं आया है और वो मालिक कहता है रभान दो मसीन लगा दो मसीन उपर वाले क्यों देर कर रहे हो तो वो नहीं लगाएगा मिश्टरी हैंड पंप लगाने वाला जो मेकैनिक है वो प्रीचित है के जब तक जल तक एंड नहीं पहुंच लेगा पाइप का और तब तक इसे उपर वाले जो सिस्टम का पंप का लगाने का कोई यूज नहीं जो हाथ से चलाते है ना उपर एक न्यारी होती है उसको मसीन बोलने यंतर चाहे वो जो लगवाने वाला मालिक है वो कहता रहे के वाइतम नहीं देर कर दी लगा जो ने मसीन उपर आ ली तो नहीं लगाएगा वो तभी लगाएगा जब उसको पका हो जाएगा कि अब जल प्राप्त होगा अब मान लीजिए वो हैंड पंप की प्रोसीजर में बुक्टी लगाने में रात होगी तो वो छोड़ देंगे वहीं पर उसको सुबेरे फिर वहीं शे प्राहरम कर देगे तो जितना प्रेतन किया वो वरत नहीं गया उनका आप समझ लिए जिए जिए आपने सतनाम पापको सतनाम प्राप्त होगया और सार नाम मिला नहीं आपकी मर्त्यू होगी तो वो तेक रायत होगी क्योंकि आप जिस उदेशे पर लगे हुए थे वो सुबेरे याद रहेगा अन्तिम स्वास तक जिसका हम समझ जाब करते रहेंगे पुनर जनम होगा और वो अवस्य प्रोसीजर वो किरिया वहीं से प्रारम वहीं से फिर भक्तियोग प्रारम हो जाएगा आपका और फिर आपको सार नाम मिलेगा तो अगले दिन जब उसने यानि नेक्ष्ट जीवन में भी आपका वो पानी तक पहुंच गी वो की वो पाइप तो ऊपर मसीन लगाई जाती है और वो मसीन लगाएकर फिर ऐसे हाथ से चलाते है फिर जल प्राप्त हो जाता है तो जल निकलना आरम हो जाता है तो यह है जल प्राप्ट करने का प्रोशीजर विज़ी एंड पंप लगाया है वो सचनाम समझो नीचे वाली पाइप, बाइप नीचे फिक रावी ठोकी, पहुंचाई जल तक, वो तो है सचनाम का काम और जो सार नाम यानि सार नाम का काम क्या है कि वो प्रमात्मा प्राफ्ट करावगा वो मशीन सम्झेलो एंड़ पंप की वो यंतर है उपर का हैंड़ पंप का यद ही आपको ये सतनाम के जाप करते रहे और बीच में एरूची होगी गुरुदेव में बगवान में आप कहीं और चले गए छोड़ दिया त्याग दिया तो फिर आपका काम सारा वेर्थ हो गया आपको फिर आगे ये प्रोसीजर ना जणे कौन से युगम में मिलेगा इस युगम नहीं मिलेगा जनम मनुश का वस्य हो जाएगा यदि गुरुद्रोही नहीं हुए गुरुद्रोही का आरत होता है गुरु को त्याग देना ही गु कर आपका जितना शाधना है इसको फूग देगा परमात्मा समाप्त कर देगा तो गुरुद्रोही नहीं होना है यह सबसे बड़ा पॉइंट आपने जान रखना है तो कहने का भाव यह है कि जैसे जिनको सतनाम मिल गया सारनाम नहीं मिला और वह गुरुद्रोही नहीं हुए अन्तिन सांस तक सर्दा भी री जो प्राण त्याग भी गए तो मुन उस जीवन तुरंट और तुरंट ही फिर यह वहीं से योग वहीं से भगती साधना प्रार्म हो जागी आपकी और सिदरी सारनाम प्राफ्ट करके आप सत लोग से ले जाओगे तीसना इसमें ह भुक्स की आस रखी तो इतना धहरिये भी आपने रखना पड़ीगा तभी यह काम बनेगा ना तो डिले गोड़े छोड़े कती काम नहीं चला है और दूना बढ़ जागा तो बड़े भाव से बड़े किसमत से बड़े पुन्यों से यह आपको मिला है यह मारग मिला है चिन्नो सत सब्द नबेडा है एठा एठी करते प्राणी याम क्या मेरा क्या तेरा है यो सत गुर का खेड मंड़ा है रे ग्यान सब्द समसेरा है तीरत बरत ग्यास कर भुले यो एक बड़ा बखेडा है तीरत करने किता ग्यास का बरत राखे कहती तो बहुत बड़ा बखे छेड़ा छेड़ दिया तुना चार बेद और प्राण अठारा यो एक उजड़ जेरा है आप देखो पुन्यात्मा कैसी गहरी बात कही है सिंपल लेंग्वेज में ये है सुक्संवेद जो सचीदानंद घन ब्रहम की वाणी है जो प्रमेश्वर ने अपने प्यारी आत्मा ग प्रिड कर दी गरीबदास्ची ने वही प्रमेश्वर कभीर साहिब जी वाला ग्यान बोला है क्या बता है कि तीरत बरत ग्यास कर बूले यो एक बड़ा बखेड़ा है और चार बेद और प्राण अठारा यो एक उजड़ जेरा है उजड़ जेरा किसने कहा करें एक कुवा होता है और उस ह्कुए में जल नहीं र रहता वह खितम हो जाता सूक जाता बूर नीचे से वह बहुत ऊसमें बहुत गड़ा-गयरा हो जाता है उसने जेरा कुवा कर आ करते हैं उजड़ जेरा जो उजड़ में होकी तक बाहर दूर खित आता मजा कोई बीना जाता हूं उस जल नहीं होता तो कहते हैं और उसमें अगर गिर जाए इनसान तो बाहर नहीं निकल सकता जो प्राणी कोई पसू अगरा गिर जाता है जंगली पसू दोखे में तो उससे बाहर नहीं निकलता है तो ऐसे वो कुवा जो है लगता तो कुवा है कि जल होगा पर उसमें पावा अठारा परान यो एक उजड़ जेरा है क्योंकि इन में वो complete ग्यान नहीं है इनमें गिरा हुआ स्कुए में जिस हासा से उस पर गए थे वो मिला नहीं वो जल उसमें था नहीं तो इस प्रकार कहते हैं यह परान अठारा और चारों वे दिये एक उजड़ जेरा है लगता तो है इन से बगवान मिलेगा लेकिन प्रमात्मा प्राप्ति पुर्ण प्रमात्मा का मार्ग नहीं है यही जनम मर्तू के ही चक्र का ग्यान है समझ खेलो रहे सौदा बनज समझ खेलो रहे योजग गुजडी लागी पीठ ब्रहम ग्यान सत्गुर से दीठ कोई के सौदा करते दून कोई के बैल डार गए गून कोई चौगने करकर जाहें कोई एक मूरक मूल गवाही दोनों दीन चले पच्छताए सटदर सुन दिया मू लगवाए काजी पंड जग के पीर बैल गुनी रही उरले तीर तीन जगाती लहीं जगाती जान न पावे कोई दिवसराती सुरनर मुनिजन भरत जगाती एंट कने सो खाए ला तेती सौशर गुर्ज लगाया हा सिद्ध चौरासी गए चुकाया बर्मा विश्णो मादेव भूल गुजर लगा दे गए रसूल चौबीस तो घेरे कुतवाल नो अवतार डार गए माल अम तो भरिया सोंगी हसाट पूरव देश पंच्छा है हा गाट संख गुना किया व्योपार सोदागर से उत्री लार दुरके दस्तक महरमजी इठ दास गरीब गुजर लई लूट